नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज की इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं HPLT test के जो HPLT TET हुआ है आज इकतीस जुलाई को, इसकी जनरल अवेयरनेस और एनवायरमेंटल स्टडी के सेक्शन को सॉल्व करेंगे। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है 121, भारत के संविधान में कुल कितनी सूचियाँ हैं? तो इसमें ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था कंप्यूटर से, एक किलो बाइट में कितनी बाइट होती हैं? तो एक के बी के अंदर अगर हम बात करते हैं कितनी बाइट्स हैं, तो एक हज़ार चौबीस बाइट्स होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिमला सम्मेलन हुआ था, तो इसका अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा, that is उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पर है, स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B, that is New Delhi. Next, supreme court में पहली महिला जज कौन थी? तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारे पास option C, that is Fatima Bibi. Next question, सन 1009 ईस्वी में निम्न में से किसने नगरकोट को लूटा था? तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारे पास option B, that is Mahmood Mahmud Ghaznavi जो थे, उन्होंने जो था अटैक किया था उस टाइम पे। Next question, Himalayan hill state regional council के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर रहेगा option A, that is Swami Purnanand. Next question, उन्नीस सौ चौवन में कौन सा जिला हिमाचल का पांचवा जिला बना था? तो इसका राइट आंसर रहेगा option C, that is Bilaspur. Next question, भाई दो नापाई किस आंदोलन का विस्तार है? तो ये असहयोग आंदोलन का पार्ट था, तो इसका राइट आंसर रहेगा option B. Next question 130, Kullu जिले का स्थान निर्मंड किससे संबंधित है? तो अगर इसकी हम बात करते हैं तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा, परशुराम जी से संबंधित है ये पार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतलुज नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? तो इसका जो उद्गम स्थान है ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा, Mansarovar. Next question number 132, looking looking back किसकी आत्मकथा है? तो ये कार्वे द्वारा लिखी गई थी। तो अगर हम यहाँ पे ऑप्शंस की बात करते हैं तो इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, शोभा सिंह आर्ट गैलरी कहाँ स्थित है? तो शोभा सिंह आर्ट गैलरी कांगड़ा के अंदर है और अंद्रेटा, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। Next question, state council of education research and training Himachal Pradesh में कहाँ स्थित है? तो अगर इसकी हम बात करते हैं एस सी ई आर टी की, तो S C E R T Solan के अंदर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का answer option D right answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 135, निम्न में से मंडी जिले का प्रसिद्ध नृत्य कौन सा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, लुड्डी।
Next question number 136, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो इसकी अगर हम बात करते हैं तो इसका राइट आंसर रहेगा option C, that is Lord Canning. Next question, केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, दैट इज महान्यायवादी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा नदी को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B, that is Padma. Next question, संविधान सभा के द्वारा अंतिम रूप से संविधान को कब पारित किया गया था? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, 26 जनवरी 1950 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 140, सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना क्या कहलाता है? तो इसको हम बोलते हैं विमुद्रीकरण, demonetisation. Next question number 141, 1977 के हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनावों में किस पार्टी को बहुमत प्राप्त हुआ था? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B, that is Janata party. Next question number 142, poverty and the un British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो इसका राइट आंसर रहेगा option D, that is Dadabhai Naoroji. Next question 143, Akaleshwar मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option B, that is Lahaul Spiti में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 144, दिल्ली में गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक किससे माना जाता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, कुतुबुद्दीन ऐबक को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 145, अकबरनामा किसकी रचना थी? तो इसका अगर राइट आंसर रहेगा option D, that is Abul Fazl. Next question number 146, गुटनिरपेक्ष देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन कब हुआ था? तो ये 1961 में हुआ था। Option A is the right answer. Next question Himachal से था, नाको झील किस जिले में स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option A, Kinnaur. Next question था, यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? तो U N I C E F की स्थापना जो है ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा नाइनटीन सिक्सटी सॉरी 1946 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा option A right, Geneva. Next and last question of GK section, Bharat का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो ऑब्वियसली है, ये तो आई थिंक इजी सा क्वेश्चन था। भारत का राष्ट्रीय खेल जो है ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा हॉकी। तो ये थी आंसर की जो कि जनरल अवेयरनेस सेक्शन की थी। तो इस तरह के वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर दे ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.